नमस्कार, मैं हूँ मंजू, आपका स्वागत करती हूँ अपने चैनल में। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे बहुत ही कम तेल, बहुत ही कम मसालों से ढाबा स्टाइल मटर पनीर सब्ज़ी घर पर ही कैसे बनाएँ। चलते हैं अपने किचन में। मैंने ली है कढ़ाई, मैंने दो ग्लास पानी लिया है, उसमें मैंने ढाई सौ ग्राम हरी मटर डाल दी है और तीन टमाटर कट करके डालने हैं, दो प्याज लिए हैं, पाँच से सात कलियाँ लहसुन की ली हैं और चार से पाँच हरी मिर्ची ली हैं। फ्रेंड, टमाटर को कट करना इसलिए क्योंकि कई बार टमाटर हमारे अंदर से ख़राब होते हैं। इनको क्या करना है, पाँच से दस मिनट तक हमने पका लेना है। पाँच मिनट हो गए हैं, अब इसमें मैंने डाल दिया है थोड़ी सी अदरक। इनको फिर हमने दस मिनट तक पका लेना है। और देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमारी मटर, टमाटर और प्याज सब पक के तैयार हो गया है। इसको मैंने क्या करना, ठंडा कर लेना है, गैस को बंद कर देना है। अभी मुझे सबको अलग-अलग निकाल लेना है। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरीके, और ये जो पानी है मटर का जो बचा हुआ वो हमें नहीं फेंकना है। तो ये इस तरीके से देखिए टमाटर के जो छिलके हैं हमने इनको उतार दिया है। देखिए फ्रेंड्स आपको दिखा रहे हैं, इनको यूज़ नहीं करना है। जो टमाटर है और हरी मिर्ची है, इसका हम मुझे पेस्ट बना लेना है। इसको पहले ही पेस्ट बना के रख लेना है। बाद में हमने प्याज और लहसुन और अदरक का पेस्ट बनाना है। प्याज, अदरक और लहसुन इसका पेस्ट मुझे अलग से बना लेना है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हमने देखिए टमाटर और हरी मिर्ची की प्यूरी बना ली है। अब हमने क्या करना है, उसमें लहसुन, अदरक और प्याज का पेस्ट बना लेना है। कुछ कलियाँ हमने प्याज की रख ली हैं जो मुझे साबुत ही सब्जी में डालनी है। तो इस तरीके से हमारा पेस्ट बनके तैयार हो गया है। हमने कढ़ाई में थोड़ा सा तेल लिया है और एक चम्मच जीरा जिसका मैंने तड़का दिया है, प्याज और लहसुन का पेस्ट उसमें डाल देना है जो मैंने पेस्ट बनाया हुआ था। अब इसको पाँच से दस मिनट तक अच्छे से भून लेना है। अब इसमें हमें थोड़े से मसाले भी ऐड करना है। तो इसके लिए मैंने लेना है एक चम्मच हल्दी, आधा चम्मच नमक, दो चम्मच लेना धनिया पाउडर और एक चम्मच लेना है सब्जी मसाला और एक चम्मच लेनी है लाल मिर्ची। आपने जैसा चाहिए, आपको स्पाइसी चाहिए तो आप उस हिसाब से मिर्ची डाल सकते हैं, अगर आपको कम चाहिए तो आप कम मिर्ची डाल सकते हैं। इस तरीके से मसाला हमें इतनी देर तक भूनना है कि हमारा मसाला जो तेल को छोड़ दे। फिर हमने उसमें जो टमाटर की प्यूरी बनाई हुई थी वो हमने उसमें डाल देनी, उसको भी दो तीन मिनट तक अच्छे से भून लेना है। फ्रेंड, मसालों को हमें अच्छी तरीके से भून लेना है क्योंकि जब मसाले हमारे कच्चे होते तो सब्ज़ी हमारी अच्छी नहीं बनती है। ये मैंने पनीर के छोटे-छोटे कट करके इनको क्या किया, हल्का सा फ्राई किया हुआ था। अब इसमें मैंने क्या किया, थोड़ा सा पानी डाल के इसको रख देना है। पानी बाद में निकाल देना है। पनीर हमने इस तरीके से निकाल लेना है।
अब हमने क्या करना है, इधर मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है। हमने क्या करना है, उसमें जो मटर थी हमने उसमें डाल देनी है। उसको भी दो से तीन मिनट तक अच्छी तरीके से भून लेना है। दो से तीन मिनट तक इस तरीके से चलाते रहना है। जो मटर मैंने बॉईल की थी, जो उसका पानी था, वो मैंने इसमें पानी डाल देना है। ये दो कटोरी पानी है हमारा। इस तरीके से मैंने दो कटोरी पानी इसमें डाल देना है और मुझे एक्स्ट्रा कोई भी पानी इसमें नहीं डाल देना है। इसको पाँच से दस मिनट तक हमने अच्छे से पका लेना है और पकने के बाद में हमने पनीर ऊपर से बाद में इसमें ऐड कर देना है और चलाते हुए इसको एक बार फिर से हमको बंद कर देना है। दो से तीन मिनट के लिए हमने इस तरीके से सब्ज़ी को ढक के रख देना है और देखिए फ्रेंड्स, हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। गैस को बहुत ही ज़्यादा तेज़ आंच पे नहीं रखना है, मिडिल पे ही हमने सब्ज़ी पकानी है और हमने प्याज के जो कुछ टुकड़े हमने निकाल लिए थे वो हमने सब्ज़ी में ऊपर से डाल देना है और हरा धनिया भी हमें सब्ज़ी में ऊपर से डाल देना है। फ्रेंड्स, जो हमने पनीर को जो मैंने पानी में डाल दिया था, मैंने इसलिए डाला था क्योंकि जो पनीर को फ्राई करके हम जब डायरेक्ट यूज़ करते हैं तो हमारी पनीर वो कड़क हो जाती है और जब हम पानी डाल के उसमें रख देते हैं तो हमारी पनीर एकदम सॉफ्ट हो जाती है और जो एक्स्ट्रा तेल होता है वो भी निकल जाता है। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स, हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है, बिल्कुल ढाबा स्टाइल में, बहुत ही कम, बहुत ही कम तेल मसालों से तैयार हुई। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और तब तक खाते रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।